नमस्कार मैं हूँ आपकी साथ प्रगती और आप देख रहे हैं तोटलीवी सीधर लिये चुलते हर्याना जोहां मुख के मंत्री नायप सिंग सेनी चुनावी जनसभा को संबोधित कर रहे हैं क्या कुछ कह रहें सुनवा देते आपको मैं नार नौंद की सरदारी के बीच में आज एक विशेष इस देश के लिए बाईयो निवेदन करने के लिए आया हूँ आज 25 मही को देश की सबसे बड़ी पंचयत का चुनाव है यह छोटो चुनाव नहीं है यह गाम का चुनाव भी नहीं है यह इसले बलोग का चुनाव भी नहीं है यह चुनाव यह इस देश की दीशा और दसात्ते करने वाला चुनाव है बड़ा महत पूर चुनाव है भाईयो निवे 25 मरी को हमने करना है और मैं आप लोगों के बीच में यह वात कहने के लिए आया हूँ कि भाईयो नरेंदर मोदी जी ने पिछले 25 दस वर्थों के अंदर इस देश की दिशा और दसात्ते करने का भाईयो एक विकास की गतिक करने का कार्या किया है और अगर पिछला 55 सालों का कॉंग्रेस का सासन देखे और भाईयो दस वर्थों का नरेंदर मोदी जी का सासन देखे जमेन आसमान का अंतर नजर आता है भाईयो आज मैं आप लोगों के बीच में ये कौंग्रेस गमंडिया गठबंदन के नेता उनके बारे में भी बताना चाहता हूँ भाईयो कैसे कैसे इस भारत की वागदोर एंगमंडिया गठबंदन के नेताओं के हाथ में हम सौब सकते हैं भाईयो जो लोग जैनियों के अंदर वैठे हुए जो इस देश को तोड़ने की बात करते हैं और गमंडिया गठबंदन का जो यूराज है राहुल गांदी वो उनके बीच में जाकर के उनका समर्थन करने की बात करता है भाईयो कैसे सौब के बाईयो के इनके अंदर यह इनी गमंडिया गठबंदन की सरकार है कॉंग्रेस की सरकार है अब ही आप लोगों ने दो रोज पहले देखा है वहाँ का जो सचीवाल्या है उस सचीवाल्या के पास गाव माता को काट करके किस परकार से वहाँ पर गठबंदन की लोगों ने किया है भाईयों कहते हैं ये घमंडिया घटबंदर के लोग हंचर जानते हैं भाईयों कस्मीर के अंदर जो हमारे कस्मीरी पंडी थे इस परकार से भाईयों उनको कस्मीर से निकालने का काम किया किस परकार से उनको अपर अत्याचार किये और वो अपना सारा घर बोर जमीन को छोड़ करके उन्होंने टेंटों में रहना सुरू कर दिया कैसे आपके उपर विश्वास कर लें भाईयों प्रंतों अगर आप देखें अभी ये जो वेक्ति जिसने वहाँ पर कस्मीरी पंडी की को पाकिस्तान के सह ने का काम जो करता था यासीन मली ऑैयों वो कंग्रस के समर्थन में डिली में आकर के पोश्टर लगाता है कि कोंग्रस को भ्यूंत दें कैसे कोंग्रस को भूट दें इस बात के अपर भी विचार हम से सदमें करना है भाईयो कैसे कॉंग्रेस को वोट दें जो पाकिस्तान, अफगानिस्तान, बंगला देश जो हिंदू परतारी था और यहाँ पर सिटीजन सिप अमेंडमेंट बिल नरेंदर मोदी जी लेकर के आए कि ऐसे परतारी था हिंदूों को सम्माल रूप से भारत के अंदर स्थान दिया जाएगा और यह गमंडिया गटबंदन के लोग कि इस परकार से उसका विरोध किया छे महिने तक उन्होंने रोड को बंद करके रखा भाईयो कैसे इन गमंडिया गटबंदन के लोगों को बहुता हमारा नोजवाल भाई भाईयों जो हमारी रक्षा सुरक्षा के लिए दिन रात बौड़ के उपर खड़ा रहता था उसके उपर इनके समय में पत्थरवाजी होती थी कैसे इनको वोट दे प्रंतो नरेंदर मोधी के समय के अंदर ना तो पत्थरवाजी दखाई दिए है ना पत्थरवाज दखाई दिए है भाईयों ये ऐसी मजबूत सरकार इस देश के अंदर नरेंदर मोदी जी के नेत्रिकम में भाईयों आज मिली है भाईयों कैसे इन लोगों को भूठ दें अगर इनकी सरकार आती है एक गैस का सिलेंडर तीन तीन दिन के अंदर मिल भाईयों लोगों को लैन में खड़ा रहना पड़ता है ये ये कॉंग्रस गमंडिया गठबंदन के लोग है कैसे इन लोगों को वोट दें ये हम सब जानते हैं भाईयों अगर दूसरी तरह हम देखे नरेंदर मोदी जी ने उस लैन को तो खत्म किया परंतू समाता वहन के घर के अंदर भी गैस का कनेक्शन सिलेंडर पहुंचाया जिसके घर के अंदर गैस का कनेक्शन सिलेंडर नहीं था भाईयों ये काम नरेंदर मोदी जी ने दस वर्थों के अंदर किया है भाईयों जब इतने काम ये हमारी सरकार कर रही है दोसरी तरह गमंडिया गठबंद कारियों की शूची है उनके पास वताने के लिए कुछ नए है और जब उनके पास वताने के लिए कुछ नहीं है तो आजकल उन्होंने जूट का साहरा ले और ये कॉंग्रेस का यूड़ाज ये जंसभा में खड़े हो करके बोलता है कि अब उजे वोट दे मैं एक जटके के अंदर गरीबी को समाप्त कर दूँगा भाईयों ये किस परकार का जूठ बोल करके देश के लोगों को बरगड़ा करके उनका वोट लेने का काम ये लोग करते हैं प्रंतु उसने अपने परिवार की तरफ नहीं देखा उसकी धादी ने भाईयों नीस सो सत्तर के दस्क में कहा था कि मैं देश से गरीबी हटाऊंगी गरीबी हटाओ का नारा दिया था पैंती वरसतार देश के लोगों का वोट लेते रहे प्रंतु गरीबी नहीं हटी पैंती वरस के बाद उसके पिता ने राहुल गांदी के पिता ने बाईयो दिल्ली में वैट करके कहा मैं तो एक रुपया भेजता हूं और नार नौंद में पंद्रा पाईसा लगता है पचासी पैसे कौन खा जाता था किसके वेल फेल पे खर्चोना था कौंचे आंग्रेस पार्टी ने किया है और भाईयो यह उराज बोलता है मैं एक जटके के अंदर गरीबी को समाप्त कर दूंगा भाईयो कौन साला दिन का चराग ले रहा है जिसको यह रगड करके गरीबी को समाप्त कर देगा भाईयो गरीबी के प्रति मजबूत लड़ाई इन दसवर्चों में नरेंदर मोदी जी ने लड़ी है आज उस गरीब वेक्ति को पांच लाख रुपे का इशमान कार दे करके उसको सम्मान देने का काम यह नरेंदर मोदी में दसवर्चों में किया है आज चिंता नहीं है गरीब वेक्ति को अगर दुरगटना वंस कोई दिक किरा सकता है यह समान नरेंद्र मुदी जी ने दिया है बाई यह कॉंग्रेस